हे हाय फ्रेंड्स, होप सो आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे एक न्यू वीडियो में। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप सीएमए कोर्स कर रहे हो, अगर आपको थ्योरेटिकल टॉपिक से प्रॉब्लम्स हो रही है, बिकॉज बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो थ्योरी काफ़ी टाइम तक रिटेन नहीं कर पाते हैं, उनको प्रॉब्लम होता है। जैसे लॉ के पेपर में हो गया, डायरेक्ट टैक्स के पेपर में हो गया, आईडीटी के पेपर में हो गया, फाइनल में बात करूँ एसपीएम बीबीएम के पेपर में, जहाँ भी थ्योरेटिकल टॉपिक से ज़्यादा है उन्हें रिटेन करने में प्रॉब्लम्स होती है। तो ड्यूरिंग दी स्टडी आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए या मैंने क्या-क्या चीज़ें किया था जिसकी वजह से मुझे थ्योरेटिकल टॉपिक्स पे प्रॉब्लम्स कम होने लगी। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं, अगर आपको किसी भी पेपर में एग्जेम्पशन चाहिए, जो भी थ्योरेटिकल टॉपिक्स है, अगर लॉ को छोड़ दिया जाए उसके अलावा जितने भी थ्योरेटिकल टॉपिक्स हैं या चैप्टर्स हैं या सब्जेक्ट है, उसके अंदर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स भी हैं। अगर आपका प्रैक्टिकल स्ट्रांग है तो आप पासिंग मार्क्स ला सकते हो, लेकिन अगर आपका प्रैक्टिकल एंड थ्योरेटिकल दोनों ही टॉपिक्स स्ट्रांग है तो आप एग्जेम्पशन लेके आ सकते हो। यस, मैंने भी यही किया था, जिसकी वजह से मुझे इंटर में तीन सब्जेक्ट में एग्जेम्पशन आया था ग्रुप टू के, अ, जिसमें मेरा सिर्फ अगर मैं बात करूं तो ओएम और एसएम इस पेपर में मेरे 56 मार्क्स थे, बाकी तीनों पेपर में मोर देन 60 मार्क्स थे मेरे। और उसका रीजन यही था कि मैंने बहुत अच्छे से थ्योरेटिकल टॉपिक्स के ऊपर फोकस किया था। इनफैक्ट इन ओएम और एसएम जो अभी है उसमें मेरे टाइम में था ओएम एंड आईएस का पेपर था, and IS is completely 50 marks theoretical topics, तो मैंने उसको भी काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग किया था। इसके अलावा अगर मैं फाइनल में बात करूँ तो मेरे SPM BM and cost audit के पेपर में भी एग्जेम्पशन है, जो कि एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। तो मैंने क्या किया जिसकी वजह से मुझे ये सारे एग्जेम्पशंस मिले। फर्स्ट थिंग क्या है, मैंने अप्रोक्स सिक्स पॉइंट को नोट डाउन किया है जो आपको फॉलो करना है। पहला क्या है, try to understand the concept and logic. कभी भी आप थ्योरेटिकली टॉपिक्स को रट्टाफिकेशन नहीं कर सकते हो बिना उससे समझे, अदरवाइज होगा कि आपको कुछ समय तक के लिए चीजें याद हो सकती है, लेकिन फॉर द लाइफ टाइम या कह सकते हैं फॉर द मैक्सिमम टाइम आपको चीजें रिटेन नहीं होगी। तो इसलिए पहला काम आपको ये करना है कि जो भी कॉन्सेप्ट आप पढ़ रहे हो उसके पीछे की लॉजिक समझने की कोशिश करो, बिकॉज अगर आपको लॉजिक समझ में आता है, सपोज अगर आपको एग्जाम में उस क्वेश्चन के आंसर याद नहीं आ रही, but you know about the logic and आपने चीजों को समझ रखा है, तो आप अपने अकॉर्डिंग भी उस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। अगर आपको लॉजिक ही नहीं पता तो या तो आप आंसर करोगे या तो आंसर आप नहीं करोगे, आपके पास थर्ड ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन अगर आप लॉजिकली चीजों को समझोगे तो आपके पास थर्ड ऑप्शन भी होगा।
Second thing, speak loudly at the time of revision. बहुत कम ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बोल बोल के पढ़ते हैं। जैसे बोल बोल के पढ़ने का मतलब, जैसे हम किसी बच्चे को ए बी सी डी याद करवाते हैं, अल्फाबेट्स याद करवाते हैं, या फिर कुछ भी normal A for apple and B for ball हम जिस तरीके से किसी बच्चे को याद करवाते हैं, सेम स्ट्रेटेजी एंड ट्रिक आपको भी फॉलो करनी है। मैंने खुद भी यही किया था। मैं भी यही करता था कि मैं छोटे-छोटे शॉर्ट फॉर्म्स बना लेता था एंड शॉर्ट फॉर्म्स को मैं याद करता था कि ए फोर क्या होगा, बी फोर क्या होगा, मेरे शॉर्ट फॉर्म के अकॉर्डिंग हर एक, जैसे मान लो कि बेंच मार्किंग का एक कॉन्सेप्ट है एंड बेंच मार्किंग के फीचर्स हैं, तो 6-7 फीचर्स होंगे, हर एक फीचर्स के कुछ कीवर्ड्स होते हैं, उन कीवर्ड्स को मैं शॉर्टकट बना के एंड फिर सिर्फ मैं कीवर्ड्स को याद करता था एंड उस कीवर्ड से उसके कॉन्सेप्ट को रिकॉल करता था, जिससे मुझे सिर्फ कीवर्ड याद रखना पड़ता था, कॉन्सेप्ट ऑटोमेटिक याद हो जाते थे जब आपको कीवर्ड्स याद हो जाएंगे। थर्ड क्या है, make short notes on flow chart. देखो थ्योरेटिकल टॉपिक्स में ना फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप <clears throat> जो हम, मैं कहूँ अगर थ्योरेटिकल जो डिस्क्रिप्टिव बेसिस पे अगर आप चीज़ों को पढ़ते हो तो आप चीज़ों को ना समराइज करना आपके लिए मुश्किल हो जाता है, और यही प्रॉब्लम आती है। हम एज ए स्टोरी पढ़ लेते हैं बट हम उसको समराइज नहीं कर पाते हैं, समरी नहीं उसकी बना पाते हैं। और जब तक आप चीज़ों को समराइज नहीं कर पाओगे आप कॉन्सेप्ट के ऊपर, अ, आपकी पकड़ नहीं हो पाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। जैसे मैंने अभी बेंचमार्किंग का बताया आपको, आप क्या करो, इस स्टडी मैट में, स्टडी टेक्स्ट में काफी लंबी लैंग्वेज दी हुई होती है। अगर आप किसी टीचर से क्लासेस ले रहे हो तो आपको शॉर्ट नोट्स बनवाएंगे, बट अगर आप कहीं क्लासेस नहीं ले रहे हो तो try to make your own short notes, it will help you at the time of revision और इन योर एग्जामिनेशन। नेक्स्ट चीज क्या है, add theory topics in your daily study plan. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इसको बहुत फॉलो किया है। लाइक like, मेरा क्या रूटीन होता था, जैसे मेरा every day in the morning, मैं ऐसा नहीं कि छः बजे उठता था, मैं आठ बजे उठता या नौ बजे जब भी मैं उठता था मॉर्निंग में, तो सबसे फर्स्ट सब्जेक्ट मैं कोई थ्योरेटिकल टॉपिक लेता था, लाइक लॉ का कोई सब्जेक्ट हो गया, लॉ के अंदर जैसे बहुत सारे चैप्टर्स हैं तो कोई भी दो तीन चैप्टर्स मैं रिवाइज कर लेता था, या डायरेक्ट टैक्स हो गया, जो भी मेरे थ्योरेटिकल चैप्टर्स थे उनमें से दो तीन चैप्टर को मैं टारगेट लेता था और दो घंटे मेरा फर्स्ट टारगेट होता था उनको देना। फिर मैं क्या करता था, फिर मैं इंटायर डे प्रैक्टिकल पे टाइम देता था, और फिर से इवनिंग में देखो चार बजे क्या होता है, अगर गर्मी का भी टाइम है तो चार बजे ऑलमोस्ट कि आप, अ, मतलब धूप थोड़ी कम हो जाती है, तो म- मतलब मेरे क्या था, मैं तो दिल्ली में रहता था उस टाइम, धूप कम क्या धूप आती भी नहीं थी, छत पे धूप नहीं आती थी बिकॉज साइड से बड़े बड़े बिल्डिंग्स थे, तो एक अच्छा सा एटमोसफेयर मुझे मिल जाता था। तो मैं छत पे जाके और वहां पे मैं बुक के साथ, कॉपी के साथ अपना स्पीक लाउडली के मूड में जोर जोर से बोल के मैं चीज़ों को याद करता था, रिकॉल करता था। एंड दो घंटे सुबह, दो घंटे शाम, यानी चार घंटे मैं डेली बेसिस पे थ्योरेटिकल को देता था।
बाकी आठ घंटे कम से कम मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने में टाइम देता था। मेक सेक्शन लिस्ट और question list and recall provision from that list, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फर्स्ट फर्स्टली तो आप क्या करते हो, आपके पास नोट्स है, आपने नोट्स से चीजों को याद किया, रिकॉल किया, दैट्स इट। बट इसमें होता क्या है, बिकॉज आपके पास क्वेश्चन एंड आंसर दोनों सामने है, तो आपको इस चीज की अंडरस्टैंडिंग नहीं आ पाएगा कि आपको ये प्रोविजन याद है या नहीं है। उसके लिए क्या करना होगा, आपको आंसर को स्किप करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया था, जैसे इनकम टैक्स के अब एट्टी सी से लेके जो भी एट्टी यू तक के सेक्शंस थे, मैंने उसकी लिस्ट बना ली। सेम सेक्शन का नंबर नोट कर लेता था और उस सेक्शन का टाइटल क्या है वो मैं नोट डाउन कर लेता था। सेम आईडीटी में भी मैं इसी तरीके से करता था। अब जो मेरे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स थे लाइक एसपीएम बीबीएम हो गया या फिर कॉस्ट ऑडिट का पेपर हो गया, तो उसमें मैं ना क्वेश्चंस नोट डाउन कर लेता था, जैसे what is benchmarking, what are the benefits of benchmarking, ठीक है, टाइप्स ऑफ बेंचमार्किंग क्या है, इस तरीके से करके मैं लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस बना लेता था। अब जब मैं रिवीजन करता था तो उस एक पेपर में मेरे पास अप्रॉक्स फिफ्टी सेक्शंस की लिस्ट होते थे, तो हर एक सेक्शन को मैं देखता और उसके प्रोविजन को मैं रिकॉल करने की कोशिश करता। अब इसमें क्या होता, मुझे कुछ सेक्शंस के प्रोविजंस रिकॉल हो जाते थे और कुछ सेक्शन के प्रोविजन रिकॉल नहीं होते थे। तो <clears throat> जिसके रिकॉल नहीं हुए उसके लिए मैंने कॉपी ओपन कर लिया, तो एक मेरा टाइम सेव होता था। जो रिवीजन करने में मुझे दो घंटे लगते थे उस रिवीजन को मैं एक घंटे में कर लेता था, बिकॉज मैंने जो कुछ था सब कुछ मेरे माइंड में ऑलरेडी था, उस चीज को बस मुझे रिकॉल करना था। तो मैंने सेक्शन लिस्ट से उन सारी चीजों को रिकॉल कर लिया। बाकी जो चीज मुझे नहीं याद आया उसके लिए मैंने कॉपी ओपन करके देख ली। अब सेम ऐसे अगर आप एक महीने दो महीने करोगे तो जो चीज आपको नहीं भी आ रही है उसकी भी धीरे धीरे ना चीजें मतलब नंबर्स कम होने लगेंगे और फिर आपको लगभग सारी चीजें टिप्स पे याद हो जाएगी। तो इस स्ट्रेटेजी के साथ मैंने थ्योरेटिकल टॉपिक्स को कवर किया। लास्ट ऑप्शन था मेरे पास राइटिंग प्रैक्टिस। अब देखो कितना भी आप याद कर लो उसके बाद आपको लिखने से कंफर्मेशन हो जाता है। अब मैं क्या करता था, लाइक जब मेरे ऐसे दो तीन महीने निकल जाते थे, अब लगता था कि हाँ मुझे सारी चीजें ना टिप्स पे याद हो चुकी है, तो अब मैं उसको लिख के देखता था वाकई में मुझे याद हुआ है नहीं। तो सेम उस क्वेश्चन फॉर्म को मैं लेता एंड हर एक क्वेश्चन के ट्राई करता डेली पाँच क्वेश्चन के आंसर लिखने के, और डेली मैं फाइव क्वेश्चन के आंसर मैं राइट डाउन करता था नोटबुक पे। उसमें भी होता था कि चीजें आप कहीं फंसते हो तो आप फिर आप नोट्स को रिकॉल करो, नोट्स को आप ओपन करके देख लो और फिर खुद से लिखो। तो इस तरीके से करके मैंने राइटिंग प्रैक्टिस की, रीडिंग प्रैक्टिस की, स्पीकिंग प्रैक्टिस की, और जिससे मुझे सब कुछ याद हो गया। और मेरे थ्योरेटिकल टॉपिक्स में काफी अच्छे नंबर भी आए एट द एंड। सिर्फ अगर लॉ को मैं साइड कर दूं, बाकी क्योंकि लॉ में क्या होता है ग्रामेटिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है और केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो कहीं ना कहीं उसमें आपको अपने वर्ड्स लिखने पड़ेंगे, वहां पे आप पूरा रट्टाफिकेशन कितना भी आप कॉन्सेप्चुअल समझ लो, लेकिन आपको ग्रामर का पता होना चाहिए कि टेंस कैसे यूज करना है, मॉडल्स कैसे यूज करना है। तो मुझे थोड़ा सा, थोड़ा सा इशू था ग्रामर का, जिसके वजह से मैं शैल विल इन सब की, अ, मतलब परफेक्ट यूज नहीं कर पाता था, और जिसकी वजह से मुझे उतने ज़्यादा अच्छे नंबर नहीं आ पाए लॉ के सब्जेक्ट में। बाकी सब्जेक्ट में मेरे अच्छे नंबर आए क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा ग्रामर मैटर नहीं करता था। लॉ में बहुत ज़्यादा ग्रामर मैटर करता है बिकॉज एक वर्ड से उसकी मीनिंग चेंज हो जाती है। तो इन सब चीज़ों की वजह से मैंने काफ़ी अच्छे मार्क्स भी लेकर आए और काफ़ी लंबे टाइम तक मुझे थ्योरेटिकल टॉपिक्स याद भी रहे। सो होप सो कि आप इन सब चीज़ों को यूज करके और अपने सीएमए जर्नी को और बेहतर बनाओगे और बहुत जल्द सीएमए एग्जाम को क्लियर करोगे। Thanks for watching this video. Bye, take care and best of luck.